हेलो दोस्तो धडिवाइन संसा चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तो हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें आपके लिए हम ऐसी ही भक्ति और मरोरंजन वरत कताएं लाते रहेंगे आज का विशह है गुरू प्रदोश वरत गुरू वार के दिन पढ़ने वाले प्रदोश वरत को गुरू प्रदोश वरत कहा जाता है हर दिन आने वाले प्रदोश वरत का अलग-अलग महत होता है प्रदोश वरत हर महा के क्रिशन और शुकल पक्ष की त्रयोदेशी को रखा जाता है। मान्यत है व्रदोष्वरत करने से सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है। और मनुकामनाय पूरी होती है। सबसे पहले बात करते हैं व्रत की विधी के बारे में। गुरुवार यानि तुर्दशी के दिन सुर्यद्र से पहले उठकर सबसे पहले भगवान शिवजी को परनाम कर दिन की शुरुवात करें, इसके बाद गंगा जल युक्त पानी से स्नान ध्यान कर, आमचन कर, वर्त संकल्प लें, अब सफेद वस्त धारन करें, इसके बाद स सबसे पहले सुर्यद्र को जल का अर्दे दें, अब पूजा ग्रह में चौकी पर भगवान शिवजी की प्रतिमा, या चित्र स्थापित कर, उनकी पूजा, जल, काले तिल, बिल पर, पत्र, भांग, धतूरा, फल, फूल, दूद, धूर्वा, धूब, दीप, आधी साथ ही प्रदोश वरत कताकर भगवान भोले नात की आर्थी अर्चना करें, अंत में ओम नमशिवय मंद्र की एक माला का जाप करें, दिन भर उपवास रखें, संध्याकाल में आर्थी अर्चना कर फलाहार करें, अगले अगे नित्ते दिलों की तरह पूजा पाढ़ कर व प्रदोश वरत का धार्मिक महत्व है, धार्मिक मानताओ के अनुसार सप्ता के सातो दिन के प्रदोश वरत का अपना विशेश महत्व होता है, और गुरू प्रदोश वरत करने से मनोकामना पूरी होती है, मान्यत है, ये वरत करने से संतान पक्ष को लाप प्राप्त होता ह अब बात करते हैं गुरु प्रदोश व्रत कथा के बारे में सकंद पुरान के एक कथा के अनुसार प्राचीन काल में एक विद्वा ब्रहमणी रोज अपने पुत्र को लेकर बिक्षा लेने जाती ऐसे ही एक दिन वह जब बिक्षा लेकर लोट रही थी तो उसे एक अत्यंत सुन्दर बालत दिखा वे बालत उदास था और अकेला बैठा हुआ था वे विदर्बुद्देश का राजकुमार धर्मगुप्त था हलाकि ब्रहमणी नहीं जानती थी कि वे बालत कौन है एक युद में शत्रो ने धर्मगुप्त के पिता को मार दिया था और उसका राजे हडप लिया था इसके बाद उसकी माता की भी मत्यों हो गई ब्रहमणी ने उस बालत को अपना लिया और अच्छे से उसका पालन पोशन किया कुछ समय बाद ब्रहमणी दोनों बालकों के साथ देव मंदिर गई यहीं उनकी भेंट रिशी शांडिल्ये से हुई रिशी ने बताया कि जो बालक मिला है वे विधर्ब देश के राजा का पुत्र है यह सुनकर महिला उदास हो गई रिशी शांडिल्ये ने ब्रहमणी को प्रदोश्वरत करने की सला दी रिशी की आग्या से दोनों बालकों ने भी प्रदोश्वरत करना शुरू किया दोनों बालक कुछ दिनों बाद जब बड़े हुए तो वन में भूमने निकल गए वहां उन्हें कुछ गंधर्व कन्या नजर आई ब्रहमण बालक तो घर लोटाया किन्तु राजकुमार धरमकुप्त अंशुमती नाम की गंधर्व कन्या पर मोहित हो गया कन्या ने विवाहित्तु राजकुमार को अपने पिता से मिलवाने के लिए बुलाया दूसरे दिन वे जब वե पुना गंधर्व कन्या से मिलने आया तो गंधर्व कन्या के पता को पता चला कि वे विदर्व देश का राजकुमार है इसके बाद भगवानशीप की आग्या और अशिरवात से गंधर्व राजने अपनी पुत्री काविवार राजकुमार धरमगुप से करा दिया राजकुमार धरमगुप ने गंदर्व सैना की सायता से विदर्व देश पर फिर से अपना शाषन स्थापित किया मानेता है कि ऐसी ब्रामणी और राजकुमार धरम गुट के प्रदोश वरत करने का फल था सकंथ पुरान के अनुसार जो कोई प्रदोश वरत करता है और इसकी कता सुनता या पढ़ता है उसकी तमाम समस्याएं रोक कश्च सब दूर होते हैं